साक्षी मॉडर केस में क्या हुआ है नया खुलासा पुलिस पूशताच में आरूपी साहिल ने क्या कहा हिंसा प्रभावित मणिपूर दौरे के दूसरे दिन कहां कहां जाएंगे अमिश्या जमू कश्मीर में आतंकियों ने किसे बना निशाना देश की तमाम बड़ी खबरे साक्षी हत्यकांड के आरूपी साहिल को रोहिनी कोट में पेश किया गया कोट में उसे दो दिन की पुलिस निमान पर भेज़ दिया है साहिल को लेकर एक और खुलासा हुआ है हत्या के बाद फरार साहिल टीवी पर इस वारदात के खबर देखता रहता था उसे पता लग गया था कि हत्या की वारदात सीसी टीवी में कैद हो चुकी है साक्षी हत्यकान में अब एक नए किरदार की एंट्री हुई है आरोपी साहिल ने पूछताश में बताया कि साक्षी का जबरू नाम के लड़के से अफैर था दबंग जबरू ने साहिल को साक्षी से दूर रहने को कहा था साहिल को लग रहा था कि जबरू उसे मार देगा इसी वज़ा से उसने वारदात को अंजाम दिया साक्षी मर्डर केस में नए-ने खुलासे हो रहे हैं डिली पुलिस के सूतरों के मताबिक हत्या के आरओपी साहिल ने मर्डर से 15 दिन पहले चाकू खरीदा था जाकू कَरीदा था मसदूर का नाम दीपू है और वो उधंपूर का रहने वाला था पुलिस ने F.I.R. दर्च कर जाच शुरू कर दी है मडीपूर हिंसा के बाद ग्रे मंतरी अमिर्शा मडीपूर दौरे पर है दिली के पूर्फ डिप्टी सीएम मनीज सिसौधिया को दिली हाई कोट से जटका लगा है शराब गोटाला मामले में कोट ने उनकी जमान अतियाचे का खारिच कर दी कोट ने अपने आदेश में कहा कि सिसौधिया के खिलाफ आरोप काफी गंबीर है सिसौधिया दिली हाई कोट के फैसले को सुप्रीम कोट में चुनौती देंगे